करें बच्चों नमस्कार मैं मनी सर्मा मैट की स्वागत करता हूं तो जैसा कि बच्चों आप सब जानते हो हम चर्चा कर रहे थे आपके 11 क्लाश के टोपिक टिग्नोमेट्री के उपर जिसके अंदर बच्चों हमने अभी तक आपके एंगल से रिलेटिड बेसिक बातें डिस डिग्री में किनवेट केसे किया जाता है उनके ऊपर बेस्ट कोस्टिन कैसे बनती है इसके बाद स्टूरेंट फिर हमने यह देखा कि जो एंगल है भी तक आपने पड़ा था टैंथ क्लास तक बी एंगल जीरो टू-90 डिग्री यह जीरो से नभी डिग्री के बीच के जित यह पढ़ना था कि क्या 90 डिग्री तक ही एंगल थोड़ी नहीं होता है इंगल तो बहुत ज्यादा होते हैं वह जबता है अपने 360 का राउंड हो लेकिन अगर कोई कोई कि रहन अपनी अक्स पर बार बार रोटेशिन करती रहे तो उसके एंगल तो बढ़ता रहेगा लेकि पोजिशन रिपीट करता है स्थिती वही है तो एंगल की वेल्यू भी रहेगी तो उसके अकॉर्डिंग हमने जो आपके चार चतुरांसा उनमें यह देखा कि कौन-कौन सा एंगल किस तरीके का भी वियर करता है अमने देखा कि फर्स्ट क्वार्डेंट में आपके जो सिक बहुत कहां है वह फर्स्ट क्वार्डेंट में सेकंड थर्ड या फोर्थ अब आपको इस स्टूर्ण जरूरी है मानता हूं भी साइन जैसे में फॉर एक्जांपल मालीजी की साइन 120 है उसकी वेल्यू आप पता कर लोगे साइन 210 है उसकी वेल्यू पता कर लेकिन साइन जो उसका पोजिटीव या नेगेटिव जो साइन होता है वहां पर प्रोबलम हो जाते हैं क्योंकि अमालोड आपने पोजिटीव की जिए ओपर बनाना पड़ेगा तो उनने देखा था यह उनमें ये देखा कि एंगल कौनसे क्वार्डेंट में आएगा यह कैसे पता करें इस 3π2 माइनस थेटा और 3π2 प्लस थेटा के केस लिए और लाश्ट में पबने फिर फॉर्मूले पड़ लिए तो स्टुटेंट फिर आज का लेक्ट्टर जो हमारा हो आपका पाले तो कोश्चन से रहेगा जो जितना प्रकूट उसे बाद इंगल यहादि जब एग संधिक चर्चा रेगी तो सबसे पहले स्टूडेंट हम आज के इस लेक्चर में आपकी बुक के कुछ कोश्चन करना चाहेंगे है तो वह कोश्चन देखिए कि मुश्चन आपकी बुक के ही हैं ज्यादा अलग नहीं है स्टाइटिंग आपकी बुक के एक्जांपल से कर रहा हूं जैसे एक्जांपल नंबर जो शिक्स आपकी बुक का वह देखिए एक्जांपल नंबर शिक्स है कि कोश्च एक्स इक्वल टू माइनस थ्री बाई फाइफ विल्ल्यू एस्टुडेंट अमारे पास कोश्च ओफ एक्स इक्वल टू माइनस का थ्री बाई फाइफ और यह दिया हुआ है जहां एक्स इस फिलोंग टू थिर्ड़ कौण्रेंट क्या यह जो एक्स है वह जो भी एंगल है हमें उन्हेंव स्टूडेंट यह तो नहीं पता कि एक्स की वेल्यू कितनी है विकितने डिगरी का यह कितना रेडियन है लेकिन यह दे इदिया कि वह थ्रड़ क्वाइन तो थेट गॉडिंट में जानती हैं सिर्फ टैन और बच्छो यह दो वेल्यू ऐसी होती है जो आपकी पोजिटीव होती है बाकि आपका जो साइन है को से को से और सेक इन सब की वेल्यू क्या होती है नेगिटिव होती है तो इसके आगे लिखाओ तो अन्याप पांच त्रीक कि टैने क्स कोटेक्स कि सेख एक्स और को सेख इसको मैं ज्यादा टफ ने बनाता आपके लिए आपके 10th क्लास के रूल के अनुसारी करते हैं और यदि आपको याद हो आपने 10th क्लास में जैसे जो इंदी मेडियों के स्टूडेंट है उन्होंने पढ़ा होगा लाल बट् इसको याद रखने के आपको अलग अलग त्रिक जैसे जो भी आप याद रखो फरर परेंडिकूलर बेस परिपेंडिकूलर हाइपोटेनियस पर शाइन होगा वह जाएगा पर पर पेंडिकूलर भी मंडिकूलर अंकीनिंच यह जएगओ ऑपर तर यहोगर्य Jedgy Ohhunta अपन एन्ड टी करता हूं ठीक है जो इसका वेस यह दिया में थ्री लता हूं इसका फाइव कि जो लंब है अर्थात पर तेंडिक्टिकुलर हो कितना एगा फॉर अर्थाद च्यार आएगा अब कैसी आएगा और आप जानते हो सारी पांच का स्केर माइनस दिन का कि मैंस दिन का स्केर कितना कोशेक्स पेनेक्स कोटेक्स और कोजेक्स इनकी सबसे पहले सिर्फ हमारा काम यहीं रहेगा स्टूडेंट वेल्यू रख दो एक बार बागी प्रोसेस तो पी अपून एक पी अपून एक फोर पॉन फाइव पूर फाइव पूरी कोश्टी लिग गया गया है यहां पर सैक र इस एक पर फैफ पॉर्व पोर बेस फाइव पॉर यह फाइव पॉर लेकिन अब प्रोब्लम मात्य साइन की इतना काम तो अपका स्टूरेंट यह आपको देखो तो मैंने इसको आपके 10th क्लास करके किया चाता फॉर्मुलियों से कर सकते थे युज लेकिन फॉर्मियों य तेन पोजिटिव पोजिटिव यह भी डिफरेंस इतना हो जाएगा इन तीनों के आगे नेगेटिव से रहेगा और इन दोनों के आगे पोजिटिव से अब तरह स्टुडिक्कत आई है सिंपल कोस्टिव आपको जो बेसिक बाते बताएं याद रखनी है और याद रखनी जो प्रोसेस आपको बताईए हर बात का आपको रीजन दिया गया अभी जो भी बात वह इसा क्यों होता है तो स्टुड़न इस टाइप के आपकी बुक का एक एक जामपल नंबर सेवान और जो आपकी 3.2 एक्सराइज है उसके स्टार्टिंग जो 5 कोश्चन है वह भी स्टुड़न आपके लिए रहेंगे अब कोई स्टुड़न सी परोसे जो आपको भी तक अभी मैंने किया बताया है इस एक्जामपल से आप वापस समझे कि आपको क्या है कि कोई एक एंगल तो जो आपने टेंथ के लास में यह फॉर्मिले पढ़ी है ना इंतो टेंथ में बेस अपन पर पैंडिकुलिया जो भी फॉर्मिले आप यादे को जैंदी मेडियम वाले अवलाल बटे कका इंगलिस मेडियम वाले स्टुडेंट इसी सब से आप याद रखते हो तो सबसे काम आपका क्या होगा कि आप एक जो भी वेल्यू प्रम मैं यहां पर प्रपेंडिकुलर नहीं था वह पता करूं फिर साइन को से इन सिक्स वेल्यू को उसके दार पर बना दीजिए कोडिंट के कोडिंग साइन लगा दीजिए जैसा कि आप सब जानते हो फर्स्ट आपकिंड़ी होते हैं उसके उदार पर साइन रिसान लिष्ट के कि इस्टूर पर आगे बढ़ते हैं एकजम्पल लॉंबर एक लिए सब्सक्राइब करना पड़ सकता है लेकिन आपको बेसिक फंडा याद है जो प्रोसेस बताई थी याद है वह देखो सबसे पहले मैंने का था इनको पाइब टू या पाइब की कोर्डिंग तोड़ लिए काम करो 31 को 3 से डिवाइड करो यानि बाग कर दो और जो रिजल्ट आ सब्सक्राइब कर दो तो 30 यह जाएगा complete यह तो complete हो जाएगा प्लस बचेगा तो इसको पाइवाई 3 इतना लिख सकता हूं यानि यह स्टूर्ण अराम से मैंट पर 0 डालिए जो फॉर्मुले आपको प्रीवेस लेक्षर मेरे बताई है एक वर उनके ऊपर फोकस कीजिए कि सब्सक्राइब को मैं अगर 3 से डिवाइड करूं तो 10 पर तो complete जाएगा उसके बाद एक और बच जाएगा निए वन रिमेंडर जोगा उसको मैं वन पाइभाई 3 लिख दू आगी प्रोसेस तो ने समझ में इतनी अब पोजिशन देखो सबसे पहले पोजिशन की इस एंग पाई 2 पाई 3 पाई 4 पाई अगर इसमें मैं पाई बाई 3 एड करूंगा तो मैं कौन से कौर्णेंट में पहुंचा स्टूडेंट हमारा कौर्णेंट रहेगा कौन सा फर्स्ट और फर्स्ट क्वाइट में साइन होता है पोजिटिव मुझे इतना तो पता चल लगए अभी एंट कि पोजिटिव एल्यू और टैन पाई का बिया कम है उसकी पोजिशन क्या बता रहा है कि आप पोजिटिव और इस लाइन कि कोरिस्पंडिंग जहां वेल्यू फइंड out करती तो मैंने का था वो चैंज नहीं होता है नि साइन का क्या रहेगा सांइन पाई भाई थ्र है कि कहने का थ्टूडेंट ही हो गया 31 पाइब 3 जो है वो है वैसा ही होगा जैसा डियर्कटली पाइब three है तो साइन पाइब 3 की वेली कितनी होती है रूट 3 वाइट तू जिन स्टूडेंट के पाइब 3 याद रखने में दिक्क्त आती है तो स्टुटन सी प्रोसेस यही रहेगी कि आप क्या कीजिए आप पाई को 180 लिख रो 180 को 3 से डिवाइड करो तो कितना एगा 60 आएगा और 60 वेल्यू कितनी होती है रूट 3 वाइटी होगी बस सिंपल सी बात है आपको याद रखना चाहिए आप पाई को माइंड में रख लो 180 के तोर पे हाँ एक बार सुरू सुरू में आपको ओड़ सा लगीगा थोड़ा अलग लगीगा पाई भाई भाई 3 पाई भाई 4 और पाई भाई 6 यह तीन वेल्यू स्टुडेंट में आपके में पाई भाई 3 ओगा 60 पाई भाई 4 ओगा 45 और पाई भाई 6 ओगा 30 डिगरी जनके डाउट आता है भी यह वेल्यू क्या होगी पाई भाई 3 को कोई स्टूर ने दिपाई भाई 6 की वेल्यू 30 माले तो आप डिवाड़ करके देख लिजिए पाई का वेल्यू तो आपको प 710 डिगरी रेकिन नेगेटिव रें इस कोश्चन को स्टूर थोड़ा ग्यांसे समझे है नाइन पोस माईनस 1710 तो स्टूर देखो मैं स्टेप से मिजरेमेंट कराऊं वान इस डिरेक्शन से चल रहा हूं वन सेवन वन जीरू तो यदि आपको यह दो पाई का मतलब होता है 180 डिरेक्टली में लिखता हूं टैन पाई सोरी अंड़ कर दिया वह जाए कंप्लीट तो सबसे परे तो आप फॉर्मिला दिमाग में डाले कोस माइनस ओफ टीटा कोई फरक नहीं पड़ेगा हम डिरेक्टली इसको को स्टेटा लिख सकते हैं ठीक है क्यों होगा मैं आपको दोनों प्रोसेस से बता हूं तो पहले मैं तो इंगल की साब से जल जाओ नेगेटिव हो यदि मैं मेजरेमेंट करता हूं टेन पाई तो वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन तैन मैं यहां आ गया यानि मेरी नेगेटिव साइड से भी माया तो मैं इस पॉजिशन पर आया लेकिन मुझे अब क्या करना होगा माइनस जो वन थाउजन्ट एट हंडड है मुझे उससे यह बनाना है तो मुझे अब इसमें 90 प्लस करना पड़ेगा अब यहां ने के बाद दी मैं 90 प्लस करू सब्सक्राइब करें नेगेटिव वेल्यू कैसे बता चले तो देखो नेगेटिव से कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि क्यों कि मैंड में यह फॉर्मिला यदी यूज करता कि को समाइनस थेटा इक्वल टो पोस्टेटा यहां यूज करकि आपको यह बता हूं वेल्यू सब्सक्राइब करें तो आपके दिमाग में सब्सक्राइब क्या पता वह इंगल इसी में आपका 1710 डिग्री जो आप कह रहे हो ए महीं मानता हूं इस इंगल इस प्वाडिन्ट में नहीं है तो यह फॉर्मिला प्लाइब नहीं किया हम डिरेक्ट्री एंगल की पोजीशन च मेरी पोजीशन फिल्हाल मैं यहां पर हूं याषनि माइनस गाव 180 00 वह यहां आ गया और मुझे क्या करना है लेकिन मुझे तो माइनस का 1710 तक जाना था मैं तो बोज्वादा माइनस की और आ गया थो मुझेकर कितना जाना हूगा 90 अब यदि मैं यहां से तो आपको पता है मैं यहां इस पॉइंट पे आऊंगा और यह पॉइंट तो डिरेक्ट पाई बाई टू के एकवल है यह जो बिहेवियर होगा इसका वह कंप्लेट 90 डिगरी के एकवल होगा और कंप्लेट 90 है तो यह क्या हो जाएगा जीरो क्लियर हो गया और वैसे माइनस बार निकाल के देखो तो फिर भी यहीं आएगा क्योंकि वह जो आपका पाई होगा ना उसके कोडिंग देगरी क्यों पाई-बाई-टू की एक पोजिश्टिशन बनेगी क्लियर हो गया स्टुडेंट कोई डाउट नहीं होना चाहिए म सब्सक्राइब हो गया होगा ठीक है तो आपकी बुक के जो कुछ कोस्टन से हैं जैसे फर्ट सेकंड थर्ड फोर फाइव मैंतर से आपके लिए होगर कर सकते हो इसका एक कोस्टिशन और है कोट हो कर रहे दिया है तैन एंटिन पाई-बाई-थ्री और साइवन पाई- आप देखे इस्टूडेंट आगे बढ़ते हैं तो आपकी बुक का है एक कोस्टिन नमबर एट टैन नाइटीन पाई-बाई-थ्री और एक कर वार हूं स्टूडेंक कोस्टिन नमबर नाइन साइन इलेवन पाई-बाई-थ्री साइन इलेवन पाई-बाई-थ्री आप सुर्ण दो को करते हैं और इस लैक्चर को फिर फिनीश करते हैं तो थी से इसको मैं डिबाइड करूआ तो आएगा एटीन यह शिक्स पर जाएगा शिक्स पाई हो गया पाई-बाई-बाई-थ्री यह वेलियो-टे से लैस होने चा में चल रहा है तो यह चैन्ज नहीं होगा 10 5 3 क्या होता है कितना सिंपल है तो प्रोसेस बताइए वो याद रुख से मैं 11 को 3 से डिवाइड करता हूं तो स्टुडेंट वह वेल्यू कितनी आएगी वह आएगी नाइन नाइन प्लस तूपाइब लिखा जाएगा ना तो 3पाइब प्लस तूपाइब थ्री पाइब थ्री होता है सिक्स्ट यानि वंट बंट यह तो यहांपी तो थेटा नाइन की से बड़ा हो रहा है लेकिन वह तो नहीं बनाना तो हम थोड़ा सा 12 तक जागे थृप फॉट्र यहां होगा माइनस किया तो फॉर्थ क्वादेंट यहां हो गया नेगेटिव पाइब अक्वरडिन हो रहा है तो साइन का स्टाइन आएगा साइन पाइब थ्री तो डिजल्ट होगा माइनस रूट त्री वाइट टू लिंवा थू प्लिर तूडर्ण ऑन प्रूमुलों के ऊपर बेस्ट और जो मारा नेस्ट लेक्च्ट रहेंगे एक दो वह कम्प्रीट फॉर्मुलों पे रहेंगे जहां पर फॉर्मुलों को समझेंगे उनका यूज़ के यह दिंगल तो तो तरने भी एंगल 0 30 45 60 90 तो बहुत सारे होते हैं अब उनकी वेल्यू कै आज के लिए इतना ही तब तक के लिए टेक केर धन्यवाद